हलो बच्चों बहुत बहुत स्वागत है इस अरल की फिजिक्स रिविजिन सेरीज में वेलकम बहुत साराइश गुपता और आज हम जो है modern physics का second जो पार्ट है फोटो एलेक्ट्रिक एफेक्ट एंड डी ब्रॉगली वेवलेंट इसको पूरा रिवाइस करेंगे बहुत important पार्ट है बहुत questions आते हैं and easy questions आते हैं ठीक है questions easy आते हैं निहान रखना तो इसको अच्छे से revise करेंगे बहुत जल्दी revise हो जाएगा ठीक है इसका mind map जो है देखो उसमें इसको सब कुछ सारी चीज़े important one fit कर दी गए है mind map में बहुत अच्छा और बड़ी मेहनत से बनाए वो mind map है एक एक graph और एक एक चीज़ हमने बनाई है यार इसमें तो यह आपको download भी कर सकते हैं जिसका link आपको description में मिल जाएगा ठीक है चलिए आपको पता है Israel क्या करता है Israel एक prepare करने की app है ITJ NEET की और foundation classes की भी तो पूरे systematic तरीके से इसमें video lectures बने हैं जिसमें आप animations visualization के तुरू बड़ी असानी से सारे concept समझ साकते हैं फिर क्या होता है हर lecture पढ़ने के बाद में आपको एक homework मिलता है sheets बनाई हुई है फिर topic wise test है बहुत सारी चीज़े हैं तो आप app को जरूर से explore करें प्ले स्टोर पे जाएं e-seral type करें app install करें register करें तो फिर आपको जो है इ काफी सारी चीज़े try कर सकते हैं और कुछ चीज़े तो आपके लिए हमेशा के लिए open रख रहे हैं तो आप पूरा package जो है try कीजिए देखिए कितनी बड़ी अबड़ीया चीज़े हैं और there are things which are absolutely absolutely free हमेशा जो आपके लिए कुछ चीज़े free रहेंगी उनको explore कीज़े ठीक है चालिए भी दिवाइज स्टार्ट देखो तो सबसे पहले देखते हैं quantum theory of physics के हिसाब से some phenomenon can only be explained by assuming particle nature of light यार light particle है कि wave है इसकी लड़ाई है बहुत time से चली है Finally conclusion निकला भही है दो नो Hyun nature होते हैs particle भी होता है वेव नेचर भी होता है कई situation में particle nature से explain होता है कई situation में wave nature से explain होता है यो जो जिसमें particle nature show होता है वो है photoelectric effect जो हम समझते है तो देखो photoelectric effect समझेंगे उससे पहला photon के कूछ properties देख लेए फोटोन क्या होता है वो देख लेते हैं, light का जो पार्टिकल होता है उसे photon कियाता है basically, energy का packet होता है ये, photon can be assumed as a packet of energy, ठीक है, speed of photon in vacuum, photon कितनी speed से travel करता है vacuum में, light की speed से travel करता है, 3 to 10 kWh, meter per second, तो जो light की speed होती है, वो photon की speed होती है, vacuum में, ठीक है, 3 to 10 kWh, meter per second, चलिए, आप ज़र की properties देख लेते हैं या, photon की क्या properties होती है, energy of photon जो होती है, hc by lambda होती है, अगर light की wavelength lambda है, तो hc by lambda, h plank constant होता है, h new भी लिख सकते हैं इसको, ठीक है, इसको अगर हम solve करें, new frequency होती है, इसको solve करें, तो ये energy आ जाती है, 1, 2, 4, 2 by lambda, अगर lambda को nanometer में डालेंगे, nanometer मतब 10 की इसको approximately 1, 2, 4, 0 भी use कर लेते हैं, ठीक है, तो 1, 2, 4, 0 भी use कर सकते हैं, ठीक है, तो ये energy हमको electron volt में मिल जाती है, मतलब मालो, अगर, जैसे suppose करो, 620 nanometer की light है, तो एक photon की energy हो जाएगी, 1, 2, 4, 0 भी 2 से कट जाएगा, तो 2 electron volt हो जाएगी, उस photon की energy, अगर 600 bit, 620 nanometer की light है, ठी ठीक है, चलो भाई, बहुत अच्छी बाप, समझ में आगे से बात ही है, now, 1 electron volt is 1.6 minus 19 joules, पता है हमको ये, momentum of photon की तरह होता है, h by lambda, मतलब e by c, energy by c, तो h by lambda photon का momentum देता है हमको, ठीक है, e by c, that is h by lambda, चालिए, very good, plank constant की value होते है, 6.62 to 10 की वर, minus 34 joules second, 6.62 to 10 की वर, minus 34 joules second, याद रखें से value को, बहुत important, ठीक, चलिए, photons are electrically neutral and are not deflected by electric and magnetic fields, electric और magnetic fields से deflected नहीं होते हैं, ये electrically neutral होते हैं, ठीक है, very good, in a photon particle collision, the total energy and momentum are conserved, however, number of photons may not be conserved in collision, photon may be absorbed और new photon may be created, तो क्या बोल रहा है है, कि अगर photon किसी particle के साथ collide करता है, तो भईया, energy और momentum तो conserved होते हैं, लेकिन number of photons जरूरी नहीं conserved हो, दो photon आए, मालों एक इसने absorb कर लिया, इस particle ने तो दो photon आए थे, लेकिन एक ही निकला, लेकिन energy और momentum conserved रहेगी, लेकिन number of photons जरूरी नहीं है, ठीक है, एक photon आया, इस particle ने absorb करा, atom में ये कुदा, दो लेविल में कुदा, और दो photon इसने release करें, तो देखो, एक आया था, दो निकले, तो number of photon चेंज हो सकते हैं, ठीक है महीं जलो, very good, अब देखो, एक question जो आ जाता है ना, एक दुबार आ चुका है, इसलिए हम इसको अलग से ले रहे हैं, भाई ये कि source है, डवल्यू का source है ये, है ना, ये क्या है, light फैक रहा है, और ये एक दिवार है, ये सारे photon एब्सॉर into velocity, तो power तो है w, force into velocity है c, speed of light से जा रहे हैं, तो w by c force हो जाएगी, तो basically f force ये जहेल रहा है, इसके उपर क्या है, photos हिट कर रहे है, hit कर रहे है, radiation pressure वाली force है basically है, तो w by c, ठीक है, अब अगर कोई हम से पूछ ले भाईया, कि ये reflect कर रहा है, आई टकराई गई, आई टकराई गई, तो भीजे, कितरी force लगेगी, तो कितरी force लगेगी, absorb, मतलब absorb रहते हैं, तब w by c थी, तो w by c से आई, और w by c और extra लगेगी, वापिस फेक्नम में एक तरह से, तो 2 w by c, 2 w by c, ठीक है, सारे के सारे photos reflect हो रहे हैं, ठीक, चलिए, very good, इसमें कहीं बार ऐसे ही पूछ ले multiply कर देंगे, अगर ऐसा है कि 40% absorb हो रहे हैं, और 60% reflect हो रहे हैं, ठीक है, ऐसे कोई सवाल भी पूछ लेते हैं, चलिए, very good, अब देखते हैं, photo electric effect, the most important part, ठीक है, photo electric effect, मज़ेदार है, मज़ा आ जाएगा इसमें समझने में, आपको revise करने में, मज़ा जाएगा, यार मेरे को पढ़ाने में इसको इतना मज़ा आता है न, photo electric effect को अभी देखना, आपको revise आप करोगे न, मज़ा आ जाएगा इसमें, तो देखो, ये metal surface लेलिया, बहुत सारे electron बढ़े अंदर ये, आप क्या है, photon आएंगे उपर से, तो कुछ photon तो बिना absorb हुए सीधे निकल जाएंगे, एक photon आया थे, कोई बिना absorb हुए सीधे निकल गया, कुछ नहीं हुआ है, लेकिन कुछ ऐसे होंगे, जो electron से बिढ़ गए न, तो कुछ electrons को बहार निकाल देंगे, तो photon आया, electron से ठकराया, electron ने absorb के भी सीधे बहार निकल गया, इस effect को photo electric effect कहते हैं, कि photo आया, photo मतलब photon आया, औ और electric effect प्रड्यूस करके चले गया, electron निकाल के चले गया, basically, electron निकल गया, तो photo electric effect, phenomenon in which electrons are rejected by light is incident, तो surface is called photo electric effect, और जो यह ऐसे electron निकलते हैं, उसे photo electrons कहते हैं, photo electrons, ठीक है, photo electrons, very good, अब देखिए, एक interesting चीज़ देखते हैं, भही यह metal surface है, electrons है, इसमें बहुत सार हैं, ठीक है, electrons है, अब यह H new का photo नाया, इस electron को निकाल के चले गया, H new energy का photo नाया, ठीक है ना, बिड़ा, इसको निकाल के चले गया, अब इसमें जो है न, देखो, minimum energy required to exit electron from surface of substance, इसकाल वर function of the substance, वर function क्या होता है, यह यह electron, metal के nucleus से भी attached, मतलब, attached नी, attracted होते हैं, metal इनको पकड़ के रख energy चाहिए होती है, इनको बाहर निकालने के लिए, कोई आदमी घर में बैटा हुआ है, उसको बाहर निकालने के लिए minimum energy चाहिए, उस minimum energy को work function बोलते है, metal to metal अलग-अलग होती है यह, तो work function मतलब minimum energy कितनी चाहिए, work function phi से denote करते हैं, उसको ठीक है, अब देखो, जो यह electron निक मालो, आप मेले में गए, मेला होता है ना, मेला लगता है, फेर लगता है जो, आप 100 रुपे मेले में लेके गए, ठीक है ना, अब आपको मेले में जाने के electron, basically यह मेला है अंदर, मेले में आपको 40 रुपीज तो आपको खर्च करनी है, compulsory, मालो मेले की entry fees है वो, entry fees 40 रुप बच गए, आपके बाद में, 100 रुपे लेके आए थे, 40 खर्च हो गए, कितने रुपे बच गए, आपके बाद में बच गए, 100 minus 40 that is equal to 60 रुपीज बच गए आपके बाद में, अब देखो, आप मेले के अंदर 60 रुपे अब आपके बचे, अब आप वो सारे के सारे खर्च भी कर सकते हो, और आप एक भी रुपे खर्च नहीं करो, तो जब आप वो मेला घूम के वापिस आओगे भार, वापिस आओगे, exit करोगे, तो आपके अबास में कितने रुपे से कितने रुपे तक हो सकते हैं, बताओ इधरा, अगर आपने सारे के सारे 60 रुपे खर्च कर बापे समझो, 100 रुपे लेगा है, 40 कमपलसरी सबको खर्च करने अंदर, जो भी मेले के भार निकलना चाता है, उसको 40 रुपे तो एंट्री फीस पहले घुसने के दिनी पड़ेगी, तो भाईया, आप मेले के वाहर 0 से 60 रुपे निकल सकते हो, इलेक्ट्रोन भी उसी तरी जादा से जादा, कितनी लेके निकल सकता है वो, इतना जितना उसको मिला, माइनस मिनिमूम खर्चा जो करना है, 60 रुपे, और मिनिमूम काइनेटिक एनरजी कितनी लेके निकल सकता है, कोई सारे पैसे उढ़ा के आया अंदर, तो वो 0 पैसे लेके बाहर निकलेगा, जस ब इनरजी मैक्सिमम इकल टो एच निव माइनस 5, ठीक है, चलिए, वेरी गुड, अब देखें, मिनिमूम फ्रिक्वेंसी फॉर वेच इलेक्ट्रॉन जस कमस आउट, इसकोल थेशोल फ्रिक्वेंसी, इसकी मिनिमूम फ्रिक्वेंसी कितनी होनी चाहिए, जिससे की इलेक्ट् को देके भेजने पड़ेंगे कि थोड़ी भार निकलने की उकाद तो रखें, यार जो आदमी मेले में जाने की उकाद इन रखता है, वो भार किसे निकलेगा, तो 40 रुपे तो कम से कम देके भेजने पड़ेंगे, तो H new not equal to 5, ध्यान रखना, इसे threshold frequency बोलते है, इस frequency के उपर ही photoelectric effect होता है, 40 रुपे से कम देजा, तो कोई electron बहार ही नहीं आएगा, बोल लेगा मेरे को minimum 40 रुपे का खर्चा पानी तो दो, तभी मैं बहार आऊँगा, नहीं तो मैं बहार नहीं आऊँगा, सारे photon जो हैं, उन में से कोई भी काम नहीं कर पाएगा, electron को बहार नि हो जाएगी, H mu minus mu naught, F frequency, F minus F naught भी बहुत सकते हैं, समझ में आगई बात, समझ में आगई, यहीं सेम कहानी, wavelength में देख लेते हैं, maximum wavelength, frequency minimum, तो wavelength maximum, for which electron just comes out, is called threshold wavelength, देखो, H mu naught is equal to Hc by lambda naught होगा, H mu naught equal to Hc by lambda naught होगा, तो frequency minimum है, तो wavelength maximum होगी, क्योंकि wavelength जादा होती है, तो energy कम होती जाती है, तो इस lambda naught से, तो Hc by lambda naught equal to 5, भाई, यह H mu naught के बराबर है, mu naught की value, C by lambda naught रख दी, ठीक है, photoelectric effect होगा, जब lambda, lambda naught से कम होगी, तो wavelength कम होती है, तो energy, जादा होती है, ठीक है, तो बस, यह रख दिया, Hc 1 by lambda minus 1 by lambda naught हो जाएगी, समझ गए, समझ गए, ठीक है, चलिए, अब इसका setup देख लेते हैं, देखो, यह photoelectric effect का setup होता है, तो देखो, यह जो है, यह है cathode है, यह है, और यह जो है, यह है anode है, अब यह हम इसका animation यहाँ पड़ नहीं देखेंगे, वहाँ फुल lecture इसारा लैप में देखो, तो पूरा एक एक चीज़ का animation है, यहाँ तो अभी revise कर रहे हैं, यहाँ बैटरी लग रही है, यह negative terminal, यह positive terminal, ठीक है न, यह anode, यह cathode, अब यहाँ से light डालेंगे, तो cathode से photoelectrons निकलेंगे, अभी anode positively charged है, तो यह क्या होगा, electrons को attract करेंगे अपनी दराफ, ठीक है, इसकी potential है मानलो VA, इ अगर हम current का graph बनाएंगे न, यहाँ से जो electrons निकल रहे हैं, उनसे जो current है, उसे photoelectric current बोलते हैं, तो अगर हम graph बनाएंगे देखो, I versus VA-VC का, तो कुछ ऐसा graph बनेगा, IS जो है, वो saturation current है, अभी समझते देखो, इसमें क्या हो रहा है, यह graph जहाँ रखना, और यह VSP क्या है, यह भी समझेंगे, देखो, VA-VC, देखो तो इसमें क्या है, बहुत simple सी चीज़ है, मालो हमने बैटरी नहीं लगा रहा है, इन दोनों की potential बरावर है, तो कुछ जो electrons निकल रहे हैं, वो अपने आप जितने पहुंच जाएंगे, वो उतने पहुंच जाएंगे यहाँ पर, क बढ़ाते गए, बढ़ाते गए, बढ़ाते गए, ओट जाएंगे, एक समय ऐसा आएगा, जिसके बाद सारे लेक्ट्रोंस पहुंच रहें, यार सारे लोग जो मेले में यहाँ से बाहर निकल गए न, वो यहाँ तक पहुंच रहें लग गए, वेसिकली अब, अब उस पार तो समझ में आए, जिरो से लेका यहाँ तक का, अब यह नेगिटिव का क्या खेल है देखते हैं जड़ा, नेगिटिव का क्या क्या खेल है, देखो, यह हमारी कैथोड, यह हमारी एनोड होती है, ठीक है न, बिसिकली इसको कैथोड एनोड नहीं बोल रहे हैं अभी, अब हमने यह यहाँ पॉजिटिव टर्मिनल और यह यह वैल्यू पलट दी, तो यह पॉजिटिव हो गया और यह नेगिटिव हो गया, लाइट यहाँ से आ रही है, यहाँ से इलेक्टरोन निकलेंगे, कुछ एनरजी के साथ इलेक्टरोन निकल रहे हैं, लेकिन अब क्यो पहुचेंगे, जर्स यह जाएगे, यह ऐसे लोट के आ जाएगा, एक वैल्यू ऐसी आईगी, वी ऐसी माइनस वी सी की, इतनी नेगिटिव वैल्यू आईगी, मतलब यह इतना पॉजिटिव हो जाएगा, कि कोई उलेक्टरोन यहाँ पर नहीं पहुज़़ रहे हैं, करें पोटेंशल की अभी करेंट जीरो हो गया समझ गया जीरो करेंट हो गया ठीक है तो इस टॉबिक पोटेंशल की डेफिनिशन भी देख ले थे लेगिटिव वोल्टेज उतनी कि जिससे कि सारे लेक्ट्रों वापिस में गुज्जें यहां कोई नहीं पहुंचे वो वी एसपी हो गया ठीक है तो बेसिकली जब अपने सबसे पाउर्फूल इलेक्ट्रों को मतलब सबसे ज़ादा काइनेटिक एनरजी वाले उलेक्ट्रों को वापिस यह बुला लिए अपनी तरफ वापिस यह बुला लिए अपनी तरफ तो आपका काम हो गया और कोई नहीं पहुंच पाएगा यार हर electron अलग kinetic energy लेकर आ रहा है मान जो भाई 0 से लेकर kinetic energy maximum तक electrons के पास है 0 से लेकर 60 रुपए तक लेकर निकल रहे हैं सब तो अगर आपने 60 रुपए वाले को वापिस बुला ले सबसे महेंगे वाले electron को मतलब सबसे अधा kinetic energy वाले electron को दो बाकी और कोई पहुंचेगा ही ठीक है तो चलिए तो the value of vc-va at which photo current just stops is called stopping potential vsp stopping potential ठीक है the maximum value of photoelectric current is called saturation current ये दोनों चीज़े देख लिए हमने e vsp equal to kinetic energy maximum तो देखो ये जो equation है na basically celebrated है e vsp is equal to ke maximum जो maximum electron maximum kinetic energy जो निकल रहा है उसको हमने just cathode से anode पे just इस potential के through e vsp जो है उस पे लगा के just इसको वापस पल्टी करवा लिया तो e vsp energy से counter करवा लिया kinetic energy basic है ठीक है तो ध्यान रगना e vsp equal to kinetic energy maximum चलिए very good h nu minus high हो जायागा वो बहुत बढ़िया अब देखिए intensity के साथ variation देखते हैं जरा आपन intensity बढ़ा देना intensity कैसे बढ़ा रहे है frequency same रखके बढ़ा रहे है मतलब number of photons बढ़ा दी है देखो intensity बढ़ा ही तो number of photons बढ़ेंगे तो ज्यादे लेक्ट्रोन निकलेंगे तो ज्यादा यहाँ पर पहुचेंगे तो उसी proportion में current बढ़ेगा provided frequency same रखके है तो हर एक photon की energy same है बस intensity बढ़ा दी मतलब number of photons बढ़ा दी है तो जितने ज्यादा photons आएंगे उतने ज्यादे लेक्ट्रोन बहार निकलेंगे उतना ज्यादा current आएगा तो इतने number of photons emitted per second is relative proportional to intensity of incident radiation ग्राब बना अगर I versus intensity of light का तो for mu greater than mu not भई electron निकलने तो चीए फोटो electric effect होना तो चीए तो frequency mu not से ज्यादा है तो straight line graph आता है intensity बढ़ाने से क्या होता है kinetic energy maximum भी उतनी रहती है kinetic energy maximum अभी भी जो है kinetic energy maximum तो h nu minus 5 ही रहेगी बस number of electrons जादा हो जाएंगे इसी चीज़ से तो photo electric effect से पता पड़ा था कि particle nature होता है particle का वो particle nature भी होता है light का कि हम intensity जब mu less than mu not पे हम intensity बढ़ाते जारे थे बढ़ाते जारे थे बढ़ाते जारे थे न और देड़ तक भी light फेंग रहे थे तो भी कोई electron बहार नहीं आ रहा था तो पता पड़ा यार particle nature है mu greater than mu not होगी तब ही जाकर particle वो electron बहार निकलेगा ठीक है चलिए तो वह अगर graph बनाए हम तो देखिए एक graph हमने यह बनाए i1 intensity पे एक graph है बनाए i2 intensity पे एक graph है बनाए i3 intensity पे एक graph है बनाए i3 intensity पे सेम metal है तो work function सेम हो गया तो i3 greater than i2 greater than i1 vsp same है सबकी vsp same है क्योंकि frequency same है तो evsp is equal to kinetic energy maximum that is equal to h nu minus phi तो new same है मतलब frequency same है तो vsp भी same होगी intensity बढ़ाने पे बस saturation current की जो saturation current है उसकी value बढ़ रही है बस ठीक है समझ गए याद रखना है graph तो intensity frequency same रखते हो बढ़ाई गई है चलिए बहुत बढ़िया अब देखते हैं अगर हम एक mu1 अब frequency बदलते है frequency बदली frequency एक रखी mu1 तो यह vsp1 हो गई frequency दूसरी रखी तो यह mu2 पे vsp2 हो गई अब याद frequency बदली है हमने powerful photons भीज रहे है तो ज़्यादा kinetic energy वाला निकलेगा metal same है जब एक powerful photon में ज़्यादा kinetic energy वाला निकलेगा तो उसके लिए ज़्यादा vsp भी चाहिए होगी रोकने के लिए ठीक है तो mu1 is greater than mu2 mu1 is greater than mu2 vsp1 is greater than vsp2 ठीक है जिसकी frequency ज़्यादा होगी भाई एक ही metal है दो photons भेजे हमने एक frequency mu1 का एक frequency mu2 का माल लो दो डाइप के photon भेज रहे है अपने यह इससे ज़्यादा energy का है तो यह जो electron निकालेगा उसकी kinetic energy maximum होगी h इसकी kinetic energy maximum होगी h nu1 minus 5 और इसकी जो kinetic energy maximum होगी h nu2 minus 5 यह ज़्यादा होगी इससे तो यह e vsp1 के बराबर है और यह e vsp2 के बराबर है ठीक है चलिए समझ में आया now vsp और frequency के बीच में ग्राब देखते है जरा तो भाई e vsp equal to h nu minus 5 होता है तो vsp equal to h by e mu minus 5 by e vsp versus mu frequency का ग्राब बनाएंगे अगर अपन तो इसका ग्राब straight line करवाएगा देखो straight line करवाएगा जिसका intercept minus 5 by e आएगा यह धियान रखना important है जिसका intercept minus 5 by e आएगा slope देखो सबके लिए same है slope जो है h by e है metals के independent है अपने एक metal लिया दूसरा metal लिया एक metal का 5 and कम है दूसरे का 5 2 जादा है पर function जादा है तो दोनों के लिए slope same होगी parallel line होगी है h by e की slope होगी ठीक है यह गराब जहां पागता चलिए बहुत बढ़िया अब देखते हैं जरा हम deep broadly wavelength particle nature की बात होगी पर अब dual nature होता है matter के पास भी wave nature होता है वो deep broadly साब ने बताया तो भाईया किसी भी चीज़ का अगर momentum है पी तो उसकी wavelength होगी जिसे d broadly wavelength कहते है lambda that will be h by p h is plank constant plank constant by momentum उसकी wavelength होगी जिसे d broadly wavelength कहते हैं बहुत important है direct question आते हो सीधे formula लगाना होता है इसमें ठीक है तो kinetic energy होती है P square by 2m यार P momentum है यह जो P है यह momentum होता है यह ठीक है न तो P square by 2m mass particle का महाँ से kinetic energy हो जाएगी P square by 2m तो भाईया P की जो value हो जाएगी वो 2m k हो जाएगी यहां पर रख देंगे तो lambda equal to h upon root 2m kinetic energy भी हो जाएगी ठीक है आप तो h by p यहाद रखना यह अपने आप आ जाएगा वहाँ से कभी सरे question आते हैं कि एक मानलो alpha particle है एक proton है दोनों के अपास में सेम kinetic energy है इनकी डी ब्रोगली wavelength का ratio बताओ तो पस इनके mass root of m के inverse ratio में lambda हो जाएगी kinetic energy सेम है तो अगर ठीक है चलिए एक चीज़ और आती है अगर किसी electron को हम potential difference भी से पास करें अगर किसी electron को हम potential difference भी से पास कर है तो उसकी kinetic energy कितनी हो जाएगी EV हो जाएगी तो जो डी ब्रोगली wavelength हो जाएगी उसकी हो जाएगी h upon root 2mE EV E into V is kinetic energy यार V volts उसको accelerate करवाया है तो EV उसकी kinetic energy हो जाएगी mass of electron 9.1 ट्रेंगी और minus 31 kg रख देंगी सारी value value डाल डूल देंगे तो lambda की value under root 150 by V armstrong आ जाएगी armstrong में आ जाएगी armstrong में है यह अंडर root 150 by V armstrong में है इसे 12.27 by under root V भी लिख सकते हैं armstrong में आप तो यह आद रखना under root 150 by V ठीक है 12.27 इसका under root हो गया है 12.27 by V armstrong में आती है मतलब 10 की power minus 10 meter में आ जाएगी deep broadly wavelength समझ मैं देखो तो आपने कितरी जल्दी fast तरीके से यह photoelectrified पूरा device कर लिया अगर आपका यह week chapter है तो आप इसको 3 बार देखें medium है तो दो बार देखें और strong है तो एक बार में काम चल जाएगा week chapter है तो पहली बार में तो पूरे normal speed से देखें दूसरी बार में 1.5 से देखें और तीसरी बार में 2x पे देखें ठीक है मीडियम है तो 1x पर पहले देखें और फिर 2x पर 2nd round में देख लें याद हो जाएंगे सारे graph याद हो जाएंगे हमने सब कुछ cover कर लिया है इसमें ठीक है तो चलिए must revise करिए इसरल का channel subscribe कीजिए दोस्तों को बताईए हमारी टीम को भी बहुत motivation मिलेगा यार जितने जादा लोग इस वीडियो को देखेंगे ना उत्रही motivation मिलेगा टीम को भी चलिए all the best कि अच्छाइब तो